तुझे बैंगन की तरह मसल दू या टामाटर की तरह पिचक दू दोनों को मिलाकर तेरी चट्मी बन जाएगी बहुत टेस्टी लगेगी आज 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 पर कोई हाथ उठाएगा तो वो छोड़ देगा क्या कराटे करके क्लीन बोल्ड कर दिया है बेंट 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 यहां आपको नहीं आना चाहिए बेटा आप ते जो कहा उसके बारे में मैंने बहुत सोचा दिमाग तो कहता है कि बिल्कुल सही फैसला है पर क्या करें दिल मानने को तयार नहीं है बेटा इसलिए मैंने अपनी बेटी की शादी तैय करती है ये बाते मैं तुम्हें जान बूझ कर बता रहा हूँ मेरी बेटी चाहती है उसकी शादी का काट सबसे पहले तुम्हें दे इसलिए वो खुद यहां आई है आज के बाद हम दोनों कभी भी मिलेंगे मैं कभी सपने में भी नहीं सोचूंगी जो मुझसे शादी करने वाले हैं वो मेरे बारे में सब कुछ चानते हैं बहुत अच्छे इंसान है डिग्री होल्डर है वो पुलिस में भरती होना चाहते थे आज वो कमांडो ट्रेनिंग ले चुके है वो नौकरी भी ने पसंद नहीं आई तो आज उसे छोड़ कर कंप्यूटर हाडवेर की सर्वस करके अच्छा पैसा कमा लेते हैं इतना ही नहीं जिम्में चोटे बच्चों को कराटे भी सिखाते हैं और वो बहुत अच्छे परिवार को बिलाउंग करते हैं नेक इंसान है आज से मैं ही उनकी सब कुछ हूँ उन्हें इस तरह सलाखों के पीछे छोड़कर मैं भला कैसे अपनी जिन्तकी आराम और सुकून से बिता सकती हूँ बताएं कि मुझे आपने मुझसे कहा मुझे भूल जाओ पर आपकी आँखों के आंसों मुझे ये बता रहे थे कि आप कितना चाहते हैं आज का दिन शुब है कोट परमिशिन फर्मालिटी सब रेडी है ये शादी अभी यहीं होगी अगर नहीं हुई तो कल के बाद आप चाहकर भी मुझसे नहीं मिल पाएगे किसी ये जादी नहीं मिल पर आपकी ये मुझसे नहीं मिल पर आपकी बट्रूंग सर जैसे आप सोचते हैं उसे मौत की घाट उतारना इतना आसान नहीं है आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा मौका मिलते ही मैं उसका गेम बेज़वा दूँगा क्या हूः ऐसा उन्होंने क्या कहा जो तो जड़ूंगा नहीं से महें मुझे बताओ क्या हूः एक अथा मेरी खुला मी करेंगा इप पूछ रहा था हिंए ठीक है कैसी गुलामी कैसी घुलामी मतलम मैं खफ़ता नहीं नहाँ औरि मर्सी आप मिडिल क्लास वाले क्या सबजेंगे ये बात अब इसे मैं क्या जबाब दूँ क्या हूँ अब बहुत अपसेट हो रहे है ना आपका फेस तो इरिटेटर लग रहा है अरे ने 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 अच्छा सुनो वांटी ने लाएगे तो चलेगा है अरे अरेजा रहा आपकी अर्जा अरेजा अर्जा औराजा जाएएफ अर्णा गुला झाला क्या बात क्या है सर सी बी आई का एक आफिसर आया है वो बाल की खाल उदेड रहा है सर सर अभी मन्यू बेसिकली थोड़ा अबनॉमल है सर वो किसी से भी यह वजय मार पिट शुरू कर देता है सर एक बार मैंने बहुत प्यार से पुछा तो मैं ऐसा क्यूं किया कोई रास्ता नहीं था इसलिए उससे रसी से बांद कर अलागी सेल में रखते हैं उस वक्त रात के साड़े आठ बजे थे और कैदियों के सी ब्लॉक सेल से अचानक अलाम बजने लगा हमें बाद में पता चला कि अभी मन्यू ने कॉंस्टेवल को मार के वहां के सारे ताली त और सारे कैदि बहां से भाग चुके थी हम उसे डून कर उस तक पहुचे तो उसने जीड़ा बिल्डिंग में आग लगाती है तब हुने कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें साथ फिर मैंने कमिश्टर साब को फोन करके बताया तब उन्होंने शूट करने का ओडर दिय हमने जो कुछ भी किया उसका स्टीट्मेंट टेयार करके कमिश्टर साब के अफिस पे विजवा दिया है ये उसकी और एक कॉपी है ये तो मेरे कुछ पल्ले ही नहीं पढ़ रहा है कुछ पढ़ा ही लिखाई की होती तो पल्ले पढ़ता ना कितने बज़े कम को अंचाम देना है आज रार ठीक साड़े आठ बज़े साड़े आठ बजने वाले हैं सारे कैदी जेल से भाग रहे थे और स्टोरू जल रहा है और चार-पांच पुलीस वालों को भी जिन्दा जला दिया गया सबकुछ हमारे साब से हो रहा है अब तक बस अब तुझे ठीकाने लगाना बाकिए है ठार रह귀 तुझे तुझे बास करें बाकिटरॉ सब्सक्राइब! अई हैंए बचलत रहीं रहाँ है इंए है नहीं एक तुझ जाग मिएी जाँ नहीं एक तुझ कर लगाँ कर दो, कर दो, कर दो, कर दो! कर दो, कर दो, कर दो, कर दो! तेरा कोई सुभूत ना मिले। इसलिए सूचा था कि पेट्रोल डाल के तुझे जिन्दा जला दूंगा.